हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनादर वीडियो, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे एफिडविट के बारे में, इस एफिडविट में 5 पॉइंट दिये गया हैं, और ये एफिडविट, गैस टेस्टिंग इग्जामिनेशन के लिए, या डीजी एमेस के जो भी इग्ज कराये जाते हैं, इग्जामिनेशन, सिर्फ और सिर्फ इग्जामिनेशन के लिए ही इसको परियोग में लाना है, यदि आप सर्टिफिकेट लेना चाहते हो, डीजी एमेस से छूट के आधार पर, छूट यानि कि अगर आपने डिप्लोमा किया है, या आपके पास एक्सप क्लास मेनेजर, सेकेंड क्लास मेनेजर, यह सब चीजों के लिए अगर आप आवेदन दे रहे हो, तो आपको पांच पॉइंट वाला एफिडेविट देना है, यहाँ पे एफिडेविट आप कहीं से भी बनवा सकते हो, यह डीजी मेस के दोरा निवारे कर दिया गया है, आ आप जिस भी एस्टेट से वेलोग करते हो, वहां के कोई भी सिटी के नौटरी से, नौटरी पबलिक से इसको बनवा सकते हो, हर जगा इसकी कोष्ट अलग-अलग है, लेकिन मिन्मम पचास रुपया तो इसमें लगी जाता है, सबसे पहले यहाँ पे आपको फील अप करना है, आई, अपना नेम लिख देना है, सन ओफ, फादर्स नेम लिख देना है, एजड अबाउट, कितना साल आपका हो रहा, 22 यह, 23 यह, 24 यह, काउंट करके आप लिख दो, बाइफेथ, जो भी आपका रिलीजन है, हिंदू, मुसलिम, सीख, हिजाई, कुछ भी हो, वो फील करना है, बाइ उकूपेशन में, आपको स्टूदेंट फिल अप करना है, रिसिडेंट ओफ विलेज, आपका एड्रेस, पोस्ट ओफिस, दिस्टिक, अस्टेट, ठीक है, यह, यह, सब आपका फिल करना है, उसके लावा, जो फर्स्ट पॉइंट है, बैट इंफोर्मेशन, फर्निस इन माई अप्लिकेशन फोर, इग्जामिनेशन का नाम रिखना, जैसे कि मालो आप गैस टेस्टिंग के लिए अप्लाई कर रहे है, तो हाप गैस टेस्टिंग एग्जामिनेशन, या फिर आप मालो की सर्दार इग्जामिनेशन के लिए अप्लाई कर रहे हो, तो म सरदार के लिए आवेदन पत्र आता है तो उस आवेदन पत्र में जो डेट फिल अप किये हो यहाँ पर सेम डेट होना चाहिए ठीक है और सेकेंड नमबर ऐसे ही है थर्ड नमबर पॉइंट में आपका क्या है कि अगर आप इससे पहले एक बर और परिच्छा दे चुके हो य साइन मुहर बगेरा सील यह सारे चीज कर देंगे ठीक है थिस अल अवाउट एफिदेविट फोर एक्जामिनेशन पर्पस सो थैंक्स फोर वाचिंग इस वीडियो मिट यू सून इन नेक्स वीडियो